हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे, भले चंगे होंगे और आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel KAUSHIK FAMILY में। और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए फिर से एक न्यू व्लॉग। कभी डांसिंग, कभी व्लॉग, कभी कॉमेडी। तो भाई आप लोगों के इंटरटेनमेंट के लिए मैं लेकर आती हूँ हर दिन कुछ ना कुछ नया। फिर आप कमेंट करके ये भी नहीं बताते आपको क्या चीज़ पसंद है, क्यों बताना चाहिए ना क्या पसंद है क्या नहीं। तो भाई आज मैं हम बनाने जा रहे हैं मियाँ बीबी बेसन के लड्डू। तो भाई साथ में मेरे हस्बैंड कर रही है मेरी हेल्प, तो मिलजुल के बना रहे हैं। और भाई जो मिलजुल के जो चीज़ करते हैं, कुछ भी खाना बनाना हो, कुछ भी हो, जो भी काम हो, अलग ही मज़ा आता है। अकेले अकेले काम करने में मज़ा नहीं आता। तो भाई मैंने इसमें बेसन डाल रखा है और घी डाल दिया है। और मैं इसमें एकदम से सारा घी नहीं डालूँगी, थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे डालते रहेंगे और सेकते रहेंगे। और भाई अभी कढ़ाई हो चुकी है गरम और मैं कर लेती हूँ इसको मिक्स। तो भाई देखो कुछ भी काम करते हैं ना, टाइम तो बहुत लगता है, यूँ नहीं है कि भाई एक मिनट में सारा काम हो जाए, एक मिनट में कुछ भी नहीं होता है। तो फुल टाइम चाहिए भाई हर काम में। और बेसन के लड्डू तो जब हम बनाते हैं ना, तो हमें गैस को ना तो बिल्कुल सिम रखें ना फुल रखें, मीडियम गैस रख के फिर बनाना चाहिए। और कढ़ाई हो गई है गरम, मैंने ले लिया है कपड़ा। और जब तक इसको पकड़ के नहीं करेंगे ना तब तक मज़ा नहीं आएगा, नहीं तो हिलती रहती है। मेरे हेल्प दुखने लग गई थे भैया हाथ, फिर हेल्प करवाने आ गए मेरे हस्बैंड। क्यों एक बंदे का तो हाथ दुखने लग जाता है, क्यों फटाफट से हाथ चलाते रहते हैं ना, फटाफट काम करते हैं तो हाथों में तो दर्द होना ही है। अगर इसको छोड़ दिया तो ये नीचे से जल जाएगा। तो मैं फटाफट फटाफट से लग रही हूँ, बीच में मेरे हस्बैंड कर लेते हैं कभी मैं। तो वही, और ये टाइम भी क्या है, सात बजे का टाइम है शायद ये शाम का। बस दिन में तो किए नहीं, फिर शाम को ऐसे ही बैठे बैठे सोचा चलो भाई सारा सामान तो पड़ा ही है घर में, बना लेते हैं बेसन के लड्डू। सर्दी में एक तो भूख भी ज़्यादा लगती है पड़े पड़े। तो फिर ये ना ज़्यादा था भाई, डेढ़ किलो बेसन था, तो दो बारी करके फिर मैंने इसको भुना है कढ़ाई में। एक बारी का तो निकाल दिया और दूसरी बारी फिर से डाल दिया है मैंने कढ़ाई में। और साथ में चल रही है हमारी मस्ती, ये पता नहीं क्या कह रही हैं। हम लोग ऐसे ही हैं भाई, एक दूसरे के साथ मजाक करते रहते हैं और अपना टाइम पास होता रहता है ऐसे ही। मुँह फुला के नहीं रहते भाई, मुँह फुला के रहने में कोई मज़ा नहीं है। और ये भाई देखो, आपकी बार मैंने ना थोड़ा कम सेका है, पता है बेसन में क्या होता है, पहले तो यूँ लगता है जैसे ना कम घी है, कम घी है, और बाद में इतना घी हो जाता है, उसमें सिकने के बाद घी छोड़ देता है ना, बिल्कुल पानी की तरह हो गया। देखो कितना घी घी हो रखा है नीचे वाले में, आप देख सकते हो। और ये भाई मेरे पास रखा था नारियल का बुरादा, मैं है ना ये थोड़ा सा रखती हूँ भाई घर पे, जब भी हम कोई भी मिठाई बनाए, गुलाब जामुन वगैरह कुछ भी, तो वैसे ज़्यादातर मिठाई में यूज़ होता है। तो मेरे पास ये रखा था, फिर मैंने एक कटोरी इसमें ऐड कर दिया और ये मिक्स करने पे, ठंडा करने पे लगे हुए थे। और अब ये हो गया था ठंडा, ये ठंडा हुआ ना तब तक हमने खाना बना के खा लिया और ये ठंडा हो गया। और ये इसमें चीनी मिक्स कर रही हैं, चीनी पीस दी थी वो मिक्स कर रही हैं। फिर मैंने कहा भाई हाथ से सही होगा, पलटे से मिक्स नहीं होती हाथ से, है ना, हर जगह मतलब अच्छे से मिक्स हो जाती है, नहीं कहीं से रह जाती है, कहीं ज़्यादा कहीं कम। और फिर मैंने हाथ से अच्छे से मिक्स करके फिर इसके लड्डू बना दिए हैं हमने। सब मिल बांट के कर लेते हैं काम ऐसे ही। ये देखो भाई ऐसे मिक्स करते हैं इसको, ऐसे मिक्स करने से है ना फिर हर जगह हो जाता है मीठा मीठा मीठा, कहीं से फीका नहीं रहता। और ये लड्डू बना के कर दिए हैं तैयार। और एक है ना इसमें घी इतना ज़्यादा हो गया है, देख लो बिल्कुल ठंडा हो चुका है, फिर भी लड्डू नहीं बन रहे। और जिसमें ना बिल्कुल ठंडा होने के बाद मैंने चीनी में मिक्स की थी इसमें, बिल्कुल ठंडा हो गया था, फिर भी ज़्यादा घी के कारण है ना लड्डू पसर गए, <laughs> पसारा मारने लग गए, गोल गोल होके नहीं बैठे। और मेरा नन्हे भी लगा रहा है इन पे बादाम, ये इसकी डेकोरेशन कर रहा है साथ में, पापा बेटा दोनों लगे हुए हैं। और मैंने सोचा था मेरे हस्बैंड लड्डू बना लेंगे, फिर ये बोले ना मेरे चिकने हाथ हो जाएंगे, अपने आप ही बना ले। और ये मैंने बना दिए हैं लड्डू। और आ जाओ भाई सारे खा लेना, कहीं ऐसे कहो भाई मेरे को नहीं मिले, मेरे को नहीं मिले, सब भाई बहनों के लिए हैं, आओ और खाओ यम्मी यम्मी लड्डू। ये देखो भाई कर दी ना डेकोरेशन। बच्चे ना गूंद वाले लड्डू तो खाते नहीं हैं, जिसको पिनिया बोलते हैं ना वो, तो इन्हें बेसन के लड्डू पसंद, पहले इनके लिए बना दिए बेसन के लड्डू, हम बनाएंगे बाद में हमारे गोंद के लड्डू, हमें तो वो ही अच्छे लगते हैं। खा लो भाई yummy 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 yummy, wow tasty tasty.